हेलो एवरीवन, राधे राधे सभी को। आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और आप अपनी सकुशलता मुझे कमेंट सेक्शन में राधे राधे, जय माता दी लिखकर बता सकते हैं। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो कार्तिक मास के बारे में है। कार्तिक का महीना कब शुरू हो रहा है, उसका क्या महत्व है और इसके क्या नियम हैं, तो पूरा डिटेल आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। वीडियो में मेरे साथ अंत तक बने रहिएगा। पसंद आता है वीडियो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। देखिए, कार्तिक का जो महीना है वो बहुत ही महत्वपूर्ण महीना है, ये मैं नहीं कह रही हूँ, स्कंद पुराण में ये वर्णित है एक शास्त्र, एक श्लोक के अनुसार, जिसका अर्थ है कि कार्तिक के समान कोई मास नहीं है, सतयुग के समान कोई युग नहीं है, वेद के समान कोई शास्त्र नहीं है और गंगा के समान कोई तीर्थ नहीं है। तो भगवान श्री हरि विष्णु को सबसे अधिक प्रिय है कार्तिक का महीना। तो कार्तिक का महीना शुरू कब हो रहा है? कार्तिक का जो महीना है वो इस बार 29 अक्टूबर से शुरू हो रहा है और 27 नवंबर तक रहेगा, कार्तिकपूर्णिमा तक। और इस पूरे महीने में अगर आप स्नान करते हैं, दान करते हैं, तुलसी पूजन करते हैं तो इसका बहुत अधिक महत्व है और आपको इसका पुण्य फल कई गुना बढ़कर मिलता है। तो ये तो है कार्तिक महा मास की महिमा। अब कार्तिक मास में आप क्या-क्या कर सकते हैं? तो कार्तिक मास का स्नान किया जाता है। स्नान आपको कैसे करना है? सबसे पहले आपको सुबह उठना है। अगर संभव हो सके तो आप किसी नदी, पवित्र नदी, तालाब इत्यादि में स्नान कर सकते हैं। और आजकल के जो लाइफ है उसमें ये संभव नहीं है, तो आप अपने घर के ही बाल्टी में नहाने की जो पानी है उसमें गंगा जल मिलाकर स्नान सुबह कर सकते हैं। आपको स्नान तारों की छाँव में करना होता है। तारों की छाँव का मतलब आप मैक्सिमम सवा पाँच या पाँच बीस तक स्नान कर लें, क्योंकि स्नान करने के बाद तुलसी के क्यारी में आपको जल देना होता है, मतलब तुलसी जी का पूजन करना होता है और दीपक जलाना होता है। तो ये आ, इसका स्नान का नियम है। पूरे महीने आपको जो है वो तारों की छाँव में स्नान करना है। प्रश्न आता है, कई लोग पूछते हैं कि ठंडे पानी से ना स्नान करना है, गर्म से कर सकते हैं। देखिए, अगर आपकी मेडिकल कंडीशन सही नहीं है तो अगर आपका शरीर स्वस्थ नहीं रहेगा तो फिर आप कोई भी नियम नहीं कर पाएंगे। तो अगर हो सके तो नॉर्मल पानी से स्नान कीजिए, नहीं तो आप गर्म पानी से स्नान कर सकते हैं। रही बात पीरियड में आपको कैसे करेंगे, तो अगर आपको पीरियड आ जाता है तो आप स्नान का कंटिन्यू रखेंगे, पूजा पाठ आप पाँच दिन नहीं करेंगे। उसके बाद ही आप जब आप फ्री हो जाएं तो आप पूजा कर सकते हैं। और स्नान के बाद श्री हरि विष्णु को प्रिय तुलसी की पूजा करनी है, जैसे मैंने आपको बताया। उसके बाद आपके घर में लड्डू गोपाल हैं तो आप लड्डू गोपाल को स्नान कराइए, अपने घर की जो पूजा करते हैं आप वैसे कर सकते हैं। और उसके बाद इस व्रत में या कार्तिक स्नान के जो नियम हैं, वैसे तो सात नियम बताए गए हैं इनमें से, लेकिन जैसे कि अब कलयुग चल रहा है तो आप इनमें से एक नियम भी कर लेंगे तो ऐसा कहा जाता है कि एक नियम करना है, लेकिन अच्छे से आप करिए। मैं आपको आगे बताऊंगी कि क्या-क्या नियम है। तो आपको इसका आप यकीन मानिए, आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी होगी, आपका शरीर स्वस्थ रहेगा। तो आप और जो भी आपने इसमें कहा जाता है कार्तिक स्नान में अगर आप कोई व्यक्ति करता है तो वो मोक्ष को प्राप्त होता है। तो आप इसके नियम क्या हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। इसका पहला नियम है इसमें दीपदान। और कार्तिक मास में बताया गया है कि आप सबसे प्रमुख बताया गया है दीपदान। जितना अधिक से अधिक दीपदान आप कर सकें नदियों में और जलाशय में, किसी जो देव वृक्ष है उसके नीचे, मंदिर में, देवालय में, तुलसी जी के पास, तुलसी की क्यारी में भला देखिए आप अगर आप नहीं भी इस, इस कार्तिक स्नान नहीं कर पा रहे हैं तो आप केवल दीपदान करते हैं तो भी आपको उसका जो है कई गुना पुण्य फल मिलेगा। और तुलसी में भी अगर आप सुबह शाम दीपक जलाते हैं तो आपको इसका कई गुना फल मिलता है। इसके अलावा इसका तीसरा नियम है कि आपको भूमि पर शयन करना होता है। तो और भूमि पर अगर आप शयन कर सकते हैं तो बिल्कुल आप करिए। नहीं, आजकल जो है काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम होती है, ज़मीन में नहीं बैठ पाते हैं, नहीं सो सकते हैं। तो मैंने आपको बताया कि सात नियम हैं, इनमें से आप एक नियम कोई भी करें तो आप कर सकते हैं और आपको उसका उतना ही अधिक महत्व होगा। इस, इसमें आपको तेल वर्जित है। कार्तिक के महीने में आप एक बार नरक चौदस, नरक चौदस के दिन ही केवल शरीर पर तेल लगाना है, बाकी पूरा महीना आपको शरीर पर तेल नहीं लगाना है। दलहन जो होती हैं, उड़द, मूंग, मसूर, जो जो दो द्विदलहन जो होते हैं दालें, वो आपको नहीं खाना है। और पूरी तरह से ब्रह्मचर्य का पालन करना अति आवश्यक बताया गया है। और इसका लास्ट नियम है कि अपने आप पर संयम रखें, मतलब किसी से क्रोध ना करें, निंदा ना करें और मन पर आपको संयम
संयम रखना है। तो ये थी कार्तिक मास का महत्व और उसके नियम। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा।